हेलो साथियों, हाय, कैसे हो? अच्छे से आपकी पढ़ाई बिल्कुल चल रही होगी। आज जो हम चर्चा करने वाले हैं वो रीट भर्ती परीक्षा 2022 में आपका पंजाबी लैंग्वेज का जो एल टू का पेपर है, उसमें जो आपको Rajasthan GK, polity, current affair के जो सवाल पूछे गए थे, लगभग 65 क्वेश्चन है, तो उन क्वेश्चनों को अपन हल करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज की क्लास को, देख लेते हैं पहला क्वेश्चन, आगे बढ़ते हैं। उससे पहले आपको बहुत महत्वपूर्ण सूचना मैं आपको देना चाहूँगा। सूचना ये है कि अगर आप राजस्थान के कोई से भी एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हो तो हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, अपने मित्रों के साथ शेयर भी कर सकते हो। सर फ़ायदा क्या होगा? तो फ़ायदा ये होगा कि मेरे इस चैनल पर आपको देखो RPSC, ठीक है, राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन यानी RPSC के 100 प्लस पेपरों का शानदार व्याख्या के साथ सॉल्यूशन मिलेगा। आप हर एक पेपर देखना, बहुत मज़ा आएगा आपको पढ़ने में, वाकई में लगेगा सर एक अच्छा सा कंटेंट आपने उपलब्ध करवाया। दूसरा, अगर RSSB बोर्ड है या RSMSSB कह दो या RSSB, नया नाम इनका RSSB है, तो इसके भी 100 प्लस पेपर आपको हल करे हुए मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। यानी ऑल ओवर मैं बात करूँ तो आपको 200 प्लस पेपरों का सॉल्यूशन इस चैनल पर उपलब्ध मिलेगा। इसमें देखो क्या क्या है, Rajasthan GK तो है ही है, इसके अलावा आपका पॉलिटी भी मिलेगी हर पेपर में। इसके अलावा मैं बात करूँ इंडिया भी मिलेगा आपको, ठीक है, इसके अलावा वर्ल्ड भी मिलेगा, यानी सब कुछ इन्हीं पेपरों के अंदर आपको मिलने वाला है। तो अगर इन पेपरों को आप कर लेते हो तो जाहिर से है कि आपकी जो जीके है ना वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और मैंने बेहतरीन तरीके से करवाया, 200 पेपर में मैंने अलग अलग RPSC के पेपरों की अलग प्लेलिस्ट बना रखी है और RSSB बोर्ड की अलग प्लेलिस्ट बना रखी है। अगर अच्छे से आप कवर करते हो तो मैं कहता हूँ कि आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। इसलिए चैनल के साथ जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपनी पढ़ाई को जो है बिल्कुल शानदार तरीके से जारी करें। <coughs> सॉरी, तो अब बढ़ते हैं अपन पहले क्वेश्चन की तरफ, देख लेते हैं पहला क्वेश्चन आपका क्या है। ये लो, ये पहला क्वेश्चन है आपका, ये रहा। राजस्थान के वे जिले जो यहाँ पर्यटन के डेजर्ट सर्किट का मुख्य भाग है, यानी मरु सर्किट का जो मुख्य भाग है वे कौन से जिला आपको बताना है। तो देखो जयपुर, बीकानेर, जोधपुर, जैसलमेर। जयपुर तो शामिल है ही नहीं, ये वाला ऑप्शन तो आपका बिल्कुल ही हट गया, ठीक है। इसमें भी जयपुर ये वाला ऑप्शन भी गया आपका, ठीक है। बचे दो ऑप्शन आपके पास। अब इसने क्या कहा, डेजर्ट सर्किट यानी मरु मरु सर्किट में कौन कौन से जिले शामिल है? तो इसमें देखो आपका मैं बता देता हूँ, जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर। बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल फाइनल आंसर की में भी आपका बी, ये कंफ्यूज नहीं होना सर कि जोधपुर नहीं ये बाड़मेर वाला होगा, बिल्कुल कमेंट मत करना। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका बिल्कुल राइट आंसर है, सौ प्रतिशत सही आंसर है, ठीक है। अब देखो मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ राजस्थान में पर्यटन के बारे में। पर्यटन का थोड़ा परिचय अपन करते हैं। तो देखो पर्यटन के बारे में बताता हूँ। तो पर्यटन को सर्वप्रथम उद्योग का जो दर्जा दिया गया था ना वो चार मार्च 1989 को कौन सी समिति के तहत? मोहम्मद यूनुस समिति। कौन सी? मोहम्मद यूनुस समिति की सिफारिश पर इसको पर्यटन का दर्जा यानी उद्योग का दर्जा दिया गया था, ठीक है। पर्यटन को उद्योग का दर्जा कब दिया गया? चार मार्च उन्नीस सौ नवासी मोहम्मद यूनुस समिति की सिफारिश पर पर्यटन को उद्योग का दर्जा दिया गया। इसके अलावा मैं राजस्थान में पर्यटन संभाग की बात करूँ तो चार पर्यटन संभाग है, आपको बिल्कुल याद रखना। कितने पर्यटन संभाग हैं? तो चार पर्यटन संभाग है आपके, ठीक है। कौन कौन सा है तो मैं आपको बता देता हूँ। देखो एक तो हो गया आपका जोधपुर, दूसरा हो गया आपका अजमेर, तीसरा हो गया उदयपुर, चौथा हो गया कोटा, ठीक है। राजस्थान में कुल चार पर्यटन संभाग, पर्यटन संभाग कह रहा हूँ मैं, पर्यटन सर्किट मत समझ लेना सर कि वो तो दस है ग्यारह है, आप क्या बता रहे हो, तो ध्यान से सुनना। दूसरा मैं आपको बताऊं तो आपको याद रखना कि राजस्थान के पर्यटन विभाग का जो स्लोगन है ना वो क्या है, तो वो है आपका पधारो हमारे देश। क्या है भाई? पधारो हमारे देश, ये इसका स्लोगन है, ठीक है, आपको याद रखना। दूसरा मैं बात करूँ तो राजस्थान पर्यटन विभाग की जो टैगलाइन है ना वो क्या है, वो भी आपको याद रखनी। तो पर्यटन विभाग की जो टैगलाइन है वो है Rajasthan the incredible states of India, ये इसकी टैगलाइन है, ठीक है। दूसरा मैं आपको और फैक्ट बताना चाहूँ तो राजस्थान के पर्यटन विभाग का जो प्रतीकात्मक पशु यानी सिंबॉलिक एनिमल जो है ना वो ऊँट है आपका, ठीक है। बिल्कुल आपको याद रखना कौन सा है, ऊँट, कैमल, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना है। अब आगे बढ़ जाते हैं, ये सारी जो जानकारी मैंने आपको दी है एग्ज़ाम ओरिएंटेड है, या से सवाल बनने की जो संभावना है वो 90 से 95 परसेंट है। और ये मोहम्मद यूनुस समिति कई बार पूछी गई है जैसा कि मैंने आपको बताया। तो इसी तरह मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताता रहूँगा। दूसरे क्वेश्चन की मैं बात कर लूँ तो दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है, टोंक के प्रसिद्ध चारबेत लोक नाट्य कला का प्रारंभ किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा करीम खां नियंग ने किया था भाई। ऑप्शन नंबर वन जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, करीम खां नियंग। अब देखो इसके बारे में अगर थोड़ी सी अपन चर्चा करना चाहे तो मैं आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट ज़रूर बता दूंगा। चारबेत मूल रूप से ये अफगानिस्तान का है। कहाँ का है भाई? अफगानिस्तान।
कहाँ का? अफगानिस्तान का लोकनाट्य है, ठीक है। ये राजस्थान में टोंक क्षेत्र में सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। दूसरा, टोंक के नवाब फैजुल्ला खान, कौन भी? टोंक के नवाब जो थे फैजुल्ला, टोंक के नवाब फैजुल्ला खां के समय अब्दुल करीम खां नियंग ने स्थानीय भाषा में इसकी शुरुआत करी थी। और चारबेत जो है आपका वो वीर रस प्रधान लोकनाट्य है। युद्ध के दौरान सिपाहियों का उत्साह बढ़ाने हेतु ये प्रस्तुत किया जाता है, बिल्कुल आपको याद रखना है, ठीक है। और इसमें जो मुख्य वाद्य यंत्र होता है ना वो आपका डफ होता है। ये सवाल पूछा जा सकता है एग्जाम में, किस तरह से सवाल पूछा जाएगा कि चारबेत लोकनाट्य में कौन सा वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है? डफ। कौन सा वाद्य यंत्र? डफ। और देखो अगर मैं कुछ कलाकारों के बारे में अगर आपको बताऊं तो देखो रियाजुद्दीन खां कव्वालों का बादशाह कहा जाता है, ठीक है। साकर खां को कमायचा का जादूगर कहा जाता है। हाकिम खां का डाक टिकट वाले दादा कहा जाता है। सिद्दीक खां को खड़ताल का जादूगर कहा जाता है। रामकिशन सोलंकी को नगाड़े का जादूगर कहा जाता है। <coughs> सॉरी, गणपत लाल डांगी को गीगला का बापू कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गणपत लाल डांगी को गीगला का बापू कहा जाता है। तो ये फैक्ट भी बिल्कुल एग्जाम में बन सकता है। सीधे ही सवाल बनेगा कि गीगला के बापू के उपनाम से किस व्यक्ति को जाना जाता है, तो गणपत लाल डांगी हो जाएगा। और कामायचा के जादूगर के नाम से, उपनाम से किसे जाना जाता है, तो साकर का। तो इस तरह से आपके सवाल बन सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन आपके सामने, लोक कथा केवणीय ने काई कियो जावे, यानी तीसरे की मैं अगर बात करूँ तो इसका तीसरे का जो राइट आंसर हो जाएगा बात पोस। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्या कहा जाता है? लोक कथा केवणीय ने काई कियो जावे, तो लोक कथा में केवणीय ने बात पोस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बात पोस। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, इसका उत्तर अपन देख लेते हैं अच्छे से। <clears throat> वर्ष 2011 की जनगणना अनुसार राजस्थान में वह जिला जहां शहरी जनसंख्या लिंगानुपात राज्य में सर्वाधिक रहा वह है। तो देखो उदयपुर का भी नहीं है, बांसवाड़ा भी नहीं है, अजमेर भी नहीं है, टोंक इसका बिल्कुल राइट आंसर है। भाई शहरी लिंगानुपात में सबसे ज़्यादा जो शहरी लिंगानुपात था वो टोंक का था, बिल्कुल आपको याद रखना। कितना? 914। कितना था भाई? 914, बिल्कुल आपको याद रखना। प्रति प्रति हज़ार पुरुषों पर कितनी महिला है? 914। अब देखो मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट बताता हूँ। इस सवाल का तो आपका option number D right answer हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले ऑल ओवर राजस्थान का लिंगानुपात अगर 2011 की जनगणना के अनुसार मैं आपको बताऊँ तो 928 था भाई। कितना था? प्रति हज़ार पुरुषों पर 928 महिलाएं।
अब मैं बात करूँ शहरी लिंगानुपात बता चुका हूँ, ग्रामीण लिंगानुपात अगर आपसे पूछ लिया जाए तो प्रति हज़ार पुरुषों पर 933 महिलाएं, कितनी? 933। ऑल ओवर राजस्थान का जो ग्रामीण लिंगानुपात 933 है, ऑल ओवर 928 है, और मैंने शहरी लिंगानुपात आपको बताया था 914 है। अब देखो आपको साथ में ये फैक्ट भी याद रखना है कि सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला पूछ लिया जाए तो आपका डूंगरपुर है। कौन सा है? डूंगरपुर। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला डूंगरपुर है। डूंगरपुर का जो लिंगानुपात कितना है? नौ सौ चौरानवे महिला प्रति हजार पुरुष है ना। सबसे ज़्यादा लिंगानुपात नौ सौ चौरानवे है डूंगरपुर का, आपको याद रखना। और अगर आपसे पूछ लिया जाए सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा राजस्थान में, तो एक ही जिला आपका जहाँ सबसे कम लिंगानुपात है वो है आपका धौलपुर, ठीक है। या कितनी महिलाएं प्रति हज़ार पुरुषों पर, तो आपको याद रखना आठ सौ छियालीस प्रति हज़ार पुरुषों पर कितनी महिलाएं उपलब्ध है, आठ सौ छियालीस ही उपलब्ध है, ठीक है। ये आंकड़े भी आपको बिल्कुल याद रखना है। अब देखो, अब शानदार वाला फैक्ट बताता हूँ। अगर आप में से कोई बेहतर तैयारी कर रहा है ना, आरएस लेवल की कर रहा है, एसआई की कर रहा है, ठीक है, या एग्रीकल्चर सुपरवाइजर की कर रहा है, शानदार उद्योग प्रसार अधिकारी की कर रहा है, तो देखो सवाल कैसा बनेगा मैं बताता हूँ आपको कि भाई सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला ग्रामीण क्षेत्र में, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला ग्रामीण क्षेत्र में कौन सा है, तो आपको याद रखना पाली। पाली का लिंगानुपात कितना है तो मैं आपको बता देता हूँ, एक हज़ार तीन प्रति हज़ार पुरुषों पर। और राजस्थान का एकमात्र ऐसा जिला है जो हज़ार क्रॉस है शहरी और ग्रामीण में टोटल में। तो ये सवाल भी पूछा गया एग्जाम में, आपको याद रखना। जबकि सबसे कम लिंगानुपात पूछ लिया जाए ग्रामीण क्षेत्र में तो आपका धौलपुर है आठ सौ इकतालीस प्रति हज़ार पुरुषों पर। कितनी महिलाएं? आठ सौ इकतालीस। अब इसके अलावा मैं बता दूं आपको सर्वाधिक शहरी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो ये जो आंकड़े मैंने बताए आपको बिल्कुल याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बन सकते हैं। अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है। पृथ्वीराज राठौड़ री घणी चावी कृति है, यानी पृथ्वीराज राठौड़ की कौन सी जो कृति है फेमस है, तो आप सभी को पता है, आप सभी जानते हो, वैली किशन रुक्मणी री। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चनों की तरफ बढ़ जाते हैं अपन, अगले क्वेश्चन देखते हैं। तो ये लो अगले क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, रिडकोर एक संयुक्त उद्यम के रूप में फिफ्टी अनुपात फिफ्टी के अनुपात में राजस्थान सरकार तथा द्वारा स्थापित किया गया है। तो रिडकोर में राजस्थान सरकार का और किसका जो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट पार्टनरशिप है ये आपको बताना है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा I L S F, option number है I L S F और राजस्थान सरकार का जो रिडकोर है आपका संयुक्त उद्यम, इसमें फिफ्टी परसेंट तो राजस्थान सरकार का और फिफ्टी परसेंट आपका I L S F का है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है आपको बिल्कुल याद रखना है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर सेवन की मैं बात करता हूँ। <coughs> निम्नलिखित में से किस स्थान पर राजस्थान में साधारणतः सर्वाधिक वर्षा दर्ज की गई है? तो आप सभी जानते हो राजस्थान में सबसे ज़्यादा बरसात आपकी कहाँ होती है? माउंट आबू में, ठीक है। डेढ़ सौ सी एम से लेकर एक सौ तिरपन सी एम तक लगभग, ठीक है, इतनी बरसात राजस्थान में सबसे ज़्यादा बरसात माउंट आबू में होती है, आपको बिल्कुल याद रखना। कहाँ होती है भाई? सबसे ज़्यादा माउंट आबू में होती है। और सबसे कम पूछ ली जाए तो सबसे कम बरसात आपकी कहाँ होती है? तो बिल्कुल आपको याद रखना कौन से ज़िले में होती है, तो जैसलमेर में सबसे कम बरसात आपकी होती है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा बरसात वाला जिला आपसे पूछ लिया जाए तो झालावाड़ है भाई। कौन सा है? झालावाड़। और आपसे पूछ लिया जाए कि राजस्थान का जो वर्षा का प्रतिशत औसत कितना है, तो आपको याद रखना है, बिल्कुल आपको मैं बता दूं 57.51 राजस्थान का औसत वर्षा होती है, ठीक है, आपको बिल्कुल याद रखना है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। राजस्थान का पहला कहानीकार किसने किणने माना जावे, यानी राजस्थान का जो पहला कहानीकार है वो कौन था, ये आपको बताना है। एट का जो राइट आंसर हो जाएगा Shivchandra Bhartiya, Shivchandra Bhartiya, option number C जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा भाई। इसकी इन शिवचंद्र भरतिया जी की कहानी कौन सी है कमेंट करके ज़रूर बताना आप। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, मुर्की आभूषण शरीर के किस भाग में पहना जाता है? तो मुर्की जो आभूषण है वो किस भाग में पहना जाता है आपको बताना। तो मुर्की जो है आपके कान में पहना जाता है। कहाँ पहना जाता है भाई? मुर्की आभूषण आपका कान के अंदर पहना जाता है। नाक में तो आपका बुल्लाक पहना जाता है, गर्दन में आपके कुगाली पहनी जाती, सिर में आपका मांग सूत्र पहना जाता है, यानी मांग जो है वो सिर के अंदर पहना जाता है। बोरला भी आपका सिर में पहना जाता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, तो ये रहा आपका question number ten. Question number ten आपके सामने ये रहा। किसके शासनकाल में किशनगढ़ चित्रकला शैली को स्वतंत्र स्वरूप प्राप्त हुआ था? राजा किशन सिंह, राजा जगमाल, राजा स्वरूप सिंह, राजा सावंत सिंह। तो इसका जो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा राजा सावंत सिंह, ठीक है, राजा सावंत सिंह। इन्होंने अपना नाम बाद में नागरीदास रख लिया था, बिल्कुल आपको याद रखना, नागरीदास रखा था। और ये वृंदावन चले गए थे और वृंदावन में इनकी मृत्यु हुई थी, इनका जो निधन हुआ था वो वृंदावन में हुआ। ये सवाल भी एग्जाम में पूछा गया। और एक इनका ग्रंथ है समुच्चय, नागर समुच्चय के नाम से है। किस नाम से, ये भी सवाल एग्जाम में पूछा गया, बिल्कुल आपको याद रखना, नागर समुच्चय, ठीक है। तो ये सवाल भी एग्जाम में आपका पूछा गया, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। किशनगढ़ शैली जो है, जो स्वर्णकाल माना जाता है, इनमें राजा सावंत सिंह के काल का माना जाता है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। बनी ठनी जो फेमस है वो आपकी किशनगढ़ शैली की है, वो भी आप याद रख सकते हो। किसने बनाया था, तो मोर ध्वज निहाल चंद के द्वारा बनाया गया था वो चित्र आपका।
आगे बढ़ते हैं, मध्यकाल में खंगा एक प्रकार का डैश था, क्या था? तो खंगा क्या था भाई? एक पगड़ी थी, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना, खंगी एक पगड़ी का प्रकार था। ऑप्शन मध्यकाल की बात करूँ तो खंगा पगड़ी को कहा जाता था, ठीक है। और उसके अलावा अमरशाही, ठीक है, विजयशाही, ठीक है, भीमशाही, ये सारी पगड़ियों के नाम ही है, ये भी आप याद रख सकते हो। सवाल पगड़ियों से बना हुआ है, वापस से रिपीट हो सकता है। राजस्थान में लौटते हुए मानसून की अवधि है, तो राजस्थान में जो लौटते हुए मानसून की जो अवधि है ना, वो अक्टूबर से दिसंबर है भाई, जिसे मानसून प्रत्यावर्तन के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? मानसून प्रत्यावर्तन के नाम से भी जाना जाता है, बिल्कुल आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। किन संतरी वाणियों रो संग्रह हरड़े वाणी नाम सुसंकलित करीजो। तो थर्टीन का जो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, मैं अगर सही आंसर की बात करूँ तो Dadu Dayal, option number B जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, हरडे वाणी, ठीक है। तो ये किनका है? ये दादू दयाल जी का है, ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान के कबीर के उपनाम से उपनाम से किसे जाना जाता है? तो वो भी दादू दयाल को ही जाना जाता है, ठीक है। दादू दयाल जी के आपके दो पत्र थे, दो पुत्र थे, और दादू संप्रदाय की जो स्थापना करी थी दादू दयाल ने करी थी। और मुगल बादशाह अकबर से भेंट हुई थी जिस संत की, वो भी दादू दयाल ही थे, पंद्रह सौ पचासी में मिले थे। ये सवाल एग्जाम में दो तीन बार रिपीट हो चुका, वापस से बनने के पूरे चांसेस हैं, आपको बिल्कुल याद रखना है। दादू दयाल की टोटल शाखाएं छः थी, राजस्थान में कुल पाँच शाखाएं, वैसे छः शाखाएं हैं लेकिन राजस्थान में टोटल पाँच शाखाएं है, बिल्कुल आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की अगर मैं बात कर लूँ तो गिरी सुमेल युद्ध किसके मध्य लड़ा गया, ये आपको बताना है। तो गिरी सुमेल युद्ध जो लड़ा गया, एक तो आपके मालदेव और एक शेर शाह सूरी थे। तो ऑप्शन नंबर बी में आपको नजर आ रहा होगा राम मालदेव और शेर शाह सूरी के मध्य आपका युद्ध लड़ा गया था। कौन सा? गिरी सुमेल का युद्ध। अब एग्जाम में आपके सवाल यूँ पूछा जा सकता है कि कब लड़ा गया था, आपको याद रखना पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी में लड़ा गया, ठीक है। और वर्तमान में मैं गिरी सुमेल स्थान की बात करूं तो यह अब आपका ब्यावर में शामिल हो गया। पहले यह पाली में था लेकिन अब ब्यावर में शामिल हो गया, क्योंकि गिरी सुमेल जो पड़ता है जैतारण में पड़ता है और जैतारण तहसील को ब्यावर में डाल दिया गया। तो ठीक है, साथ के साथ आप ये भी याद रख सकते हो। इसी युद्ध के दौरान शेर शाह सूरी ने कथन कहा था, मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता। बिल्कुल आपको ये कथन भी याद रखना, ये कथन भी आपके एग्जाम्स में पूछा जा सकता है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट आपका कथन है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख ले। फिफ्टीन क्वेश्चन आपके सामने है। परेवार बालू का पत्थर डैश स्थित है, यानी कहाँ स्थित है आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, ये पत्थर आपको जैसलमेर में मिलता है। कहाँ मिलता है? जैसलमेर के अंदर मिलता है। जैसलमेर जो कि पीले पत्थरों की नगरी है, सबसे ज़्यादा पीले पत्थर आपको जैसलमेर में मिलेंगे, ठीक है। और जैसलमेर आपका ढाई शाखों के लिए प्रसिद्ध है। जैसलमेर की स्थापना आपकी ग्यारह सौ पचपन ईस्वी में हुई है। कब हुई? ग्यारह सौ पचपन ईस्वी में हुई है, आपको बिल्कुल याद रखना।
इसके अलावा देखो मैं जैसलमेर के बारे में अगर और बताना चाहूँ तो जैसलमेर का किला जो है राजस्थान का दूसरा लिविंग फोर्ट है। पहला लिविंग फोर्ट आपका चित्तौड़गढ़ है, दूसरा लिविंग फोर्ट आपका जैसलमेर है। अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा नृत्य बड़े नगाड़ों की थाप के साथ किया जाता है, ये आपको बताना है, ठीक है। <clears throat> बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, इसका सही उत्तर देखते हैं अपन कौन सा होने वाला है। अग्नि नृत्य, गिंदड़ नृत्य, डांडिया नृत्य, बम नृत्य। तो ऑप्शन नंबर डी जो है ना आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बड़े नगाड़ों की थाप पे जो किया जाता है वो बम नृत्य किया जाता है। कहाँ किया जाता है? अलवर और भरतपुर में किया जाता है। कहाँ किया जाता है भाई? अलवर और भरतपुर में किया जाता है। अग्नि नृत्य ये तो संत जसनाथ की जसनाथ जी की आराधना में किया जाता है, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना है। और गीदड़ नृत्य आपका शेखावटी का फेमस है। डांडिया नृत्य की मैं बात करूँ तो ये मारवाड़ का फेमस है। कहाँ का फेमस है? मारवाड़ का आपका फेमस है, बिल्कुल आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर सत्रह। वन विभाग राजस्थान द्वारा जारी प्रशासनिक प्रतिवेदन 2021-22 के अनुसार राज्य में वे जिला जहां वनों का प्रतिशत क्षेत्र में द्वितीय सर्वाधिक है, यानी दूसरा सबसे ज़्यादा प्रतिशत के मामले में वन कहाँ पाए जाते हैं, ये आपको बताना है। <clears throat> तो देखो मैंने कल ही आपको बहुत अच्छे से बताया था वनों के बारे में, आज वापस से रिपीट कर देता हूँ मैं। देखो प्रतिशत के मामले में अगर पूछ ले तो आपको यूपीएससी याद रखना भाई, सिविल सर्विसेज का जो एग्जाम होता है यूपीएससी, ठीक है, यूपीएससी सर ये क्या है? तो ये एक छोटी सी ट्रिक है जिससे आप बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हो। प्रतिशत के मामले में सबसे ज़्यादा वन उदयपुर, दूसरे नंबर पर प्रतापगढ़, तीसरे नंबर पर सिरोही, चौथे नंबर पर सी से आपका करौली। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर? अगर इसी तरह आपसे पूछ लिया जाए कि भाई क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं, तो एक छोटी सी ट्रिक आपको याद रखनी, U P B, Udaipur, Alwar, Pratapgarh, Baran. ये तो हो गया आपका क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वन, ये आपका हो गया प्रतिशत की दृष्टि से सर्वाधिक वन। तो ये छोटी सी ट्रिक आप याद रखो, सारे सवाल आपके इनसे क्लियर हो जाएंगे। और ये बार बार रिपीट होता है और वापस बनने की पूर्णतः संभावना इस प्रकार से आपका सवाल एग्जाम में बन सकता है। तो आगे देखते हैं अठारहवां डैश। अच्छा, गोविंद गिरी की गतिविधियों का केंद्र 1911 और 12 में डैश था, कहाँ था ये आपको बताना है। तो अट्ठारहवें की मैं अगर बात करूँ तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका बेड़सा हो जाएगा भाई। कौन सा? बेड़सा। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा बेड़सा।
और भगत आंदोलन का जो नेतृत्व किया था वो भी किसने किया था? गोविंद गिरी ने ही किया था, बिल्कुल आपको याद रखना है। और मानगढ़ हत्याकांड, अब देखो सवाल कैसे बन सकता है, मानगढ़ हत्याकांड कब हुआ था आपको बताना है। तो मानगढ़ हत्याकांड आपका कब हुआ था, बिल्कुल आपको याद रखना है 1913 के अंदर हुआ था भाई। कब हुआ था? 1913 में। बिल्कुल ये दो तीन बार आपको पूछा गया कि मानगढ़ हत्याकांड का जो संबंध है वो कौन से जिले से है, तो आपको याद रखना है बांसवाड़ा से है। कहाँ से है? बांसवाड़ा से, बिल्कुल आपको याद रखना है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये ये रहा आपने, मारवाड़ी री उपबोली है तोरावटी, राजावटी, शेखावटी, चौरासी। तो मारवाड़ी की जो उपबोली है ना आपकी, तो बिल्कुल मैं इसका सही आंसर आपको बताना चाहूँ तो शेखावटी जो है ये मारवाड़ी की उपबोली है। बाकी तोरावटी, राजावटी, चौरासी ये तो ढूंढाड़ी की उपबोली है, और शेखावटी जो है आपकी ये मारवाड़ी की उपबोली है। बिल्कुल आपको याद रखना, शेखावटी कहाँ बोली जाती है आप सभी को पता है। शेखावटी क्षेत्र में आपके तीन जिले आते हैं, चूरू, सीकर, झुंझुनू, एक नीम का थाना और शामिल हो गया था, यहाँ आपकी शेखावटी बोली बोली जाती है। तोरावटी बिल्कुल आप जानते हो कांतली नदी का जो प्रवाह क्षेत्र उसे तोरावटी के नाम से जाना जाता है, क्योंकि पहले यह तंवर राजपूतों का शासन था, ठीक है, इसीलिए इसे तोरावटी के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपके सामने है, अठारह सौ तिरासी ईस्वी में स्वामी दयानंद सरस्वती ने उदयपुर के किस सामाजिक संस्था की स्थापना करी थी? तो इसमें मैं बात करूँ तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल परोपकारिणी सभा। कौन सी सभा? परोपकारिणी सभा। अठारह सौ तिरासी में स्वामी दयानंद सरस्वती ने उदयपुर में किस सामाजिक संस्था की स्थापना करी थी? परोपकारिणी सभा। अब एग्जाम में सवाल कैसे बनेगा कि परोपकारिणी सभा की स्थापना कब हुई? अठारह सौ तिरासी में। किसने की? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। कहा कि उदयपुर में। इस तरह से वापस से सवाल आपका रिपीट हो सकता है। बिल्कुल इंपॉर्टेंट सवाल है। आधे सवाल तो ना आपको क्वेश्चन और आंसर के अंदर ही मिल जाता है, इसलिए अगर नोट्स तैयार करो ना तो क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ के फिर क्या करो, वाकई में मज़ा आएगा। शॉर्ट नोट, बिल्कुल शॉर्ट नोट बनाओ। जो सवाल आपको आता है वो नोट्स में ऐड मत करो, जो नहीं आता वो ऐड करो। और ऐसे बनाओ कि एक छोटी सी डायरी बनाओ और उसमें ये लिखो और रोज़ उसको रिपीट करो। सब आपका एक भी क्वेश्चन एग्जाम में छूटने वाला नहीं है अगर इस तरीके को आप फॉलो करते हो तो। उम्मेदगंज संरक्षित क्षेत्र राजस्थान के किस जिले में है? तो उम्मेदगंज की मैं बात करूँ तो उम्मेदगंज आपका कोटे में पड़ता है भाई। कहाँ पड़ता है? कोटा के अंदर। बिल्कुल आपको याद रखना, ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की जो स्थापना हुई थी अक्टूबर उन्नीस सौ चौंसठ। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। राजस्थान में त्योहारों की शुरुआत श्रावणी तीज से होती है और अंत जो होता है वो किससे होता है? तो बिल्कुल तेईस की अगर मैं बात करूँ तो अंत जो होता है बिल्कुल गणगौर पे होता है, ठीक है। श्रावणी तीज यानी श्रावणी तीज छोटी तीज को कहा जाता है। श्रावणी तीज कब आती है तो आपको याद रखना श्रावण सावन मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया को आती है भाई, शुक्ल पक्ष की तृतीया को आपकी छोटी तीज आती है। जबकि मैं बात कर लूँ गणगौर कब मनाया जाता है, तो चैत्र शुक्ल तृतीया को, चैत्र माह की शुक्ल पक्ष की तृतीया को आपका गणगौर मनाया जाता है। तो त्योहारों की शुरुआत तो श्रावणी तीज से हो जाता है और खत्म जो हो जाता है आपका वो गणगौर के ऊपर, यानी गणगौर का त्यौहार चैत्र शुक्ल तृतीया पर त्योहारों की समाप्ति हो जाती है। <clears throat> अगला क्वेश्चन देख लेते हैं गाइस, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं, अच्छे से देखते हैं अगला क्वेश्चन आपका क्या है। तो क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने, राजस्थान का मोलेला गांव किस शिल्प कला के लिए प्रसिद्ध है, ये आपको बताना है। तो 24 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा मृण शिल्प, मिट्टी के खिलौने, मिट्टी के बर्तनों के लिए आपका मोलेला प्रसिद्ध है। मोलेला कहाँ पड़ता है आपका राजसमंद में पड़ता है, ये सवाल भी पूछा जा सकता है। और यहाँ के प्रमुख कलाकार कौन है? मोहनलाल कुमार। कौन है? मोहनलाल कुमार, जिनका हाल ही में निधन हुआ था। बिल्कुल आपको याद रखना है, मोहनलाल कुमार को पद्मश्री पुरस्कार भी दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 25 की मैं बात कर लूँ तो राजस्थान के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा अति आर्द्र जलवायु प्रदेश का भाग है, ये आपको बताना है। तो ये तो अर्ध आर्द्र, ठीक है, अर्ध आर्द्र, अर्ध आर्द्र, और ये आपका आर्द्र, और ये अति आर्द्र हो गया आपका भाई झालावाड़। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल राइट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका झालावाड़, जो कि अति आर्द्र जलवायु प्रदेश का भाग है। सॉरी वो उपाद्र है ना, मैंने वो अजमेर और जयपुर बताया ना, उपाद्र है वो, अर्ध आर्द्र नहीं है ना। आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन देखते हैं छब्बीसवां। रणकपुर का चौमुखा मंदिर समर्पित है, किसे समर्पित है आपको बताना है। तो देखो ये क्वेश्चन फिलहाल आपका डिलीट कर दिया गया था, ठीक है, क्योंकि ऋषभ देवी आदिनाथ है, आदिनाथ ही ऋषभ देव है, इसलिए इसका आपका डिलीट कर दिया गया है। तो इसका आंसर मैं बिल्कुल आपको नहीं बताने वाला हूँ, क्योंकि इसको डिलीट कर दिया गया तो कैसे बताएंगे आंसर। सत्ताईसवें क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो देखो शानदार क्वेश्चन है, किस शासक के समय राजस्थान में ब्लू पोट्री की शुरुआत हुई थी आपको बताना है। तो ब्लू पोट्री की जो शुरुआत हुई ना कौन से शासक के काल में हुई थी? सवाई राम सिंह के काल के अंदर हुई थी, आपको याद रखना। ठीक है, ठीक है, किसके काल में हुई थी? सवाई राम सिंह के काल में। जो और ब्लू पोट्री के लाने का श्रेय तो वो मान सिंह को जाता है, लेकिन जो शुरुआत जो मानी जाती है वो बिल्कुल सवाई राम सिंह के काल को मानी जाती है। ऑप्शन में मान सिंह है ही नहीं आपका, सवाई मान सिंह अलग है और मिर्जा मान सिंह अलग है। ठीक है, मान सिंह ये सेकंड है, मान सिंह प्रथम अलग है। ठीक है, तो बिल्कुल आपको याद रखना है। <clears throat> मान सिंह प्रथम तो वही है ना आपके जो <clears throat> बावन सालों तक मुगलों की सेना, मुगलों की सेवा करी थी। ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। क्वेश्चन नंबर उनतीस की अगर मैं बात करूं, नहीं नहीं सॉरी ऊपर और है, ये देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस आपका है, ढोला मारू रे दोहा करती रे नायक ढोलारू असल नाम का ही हो, ये आपको बताना है। यानी ढोला मारू रे जो दोहा है उस करती के अंदर ढोला का जो रियल नाम था वो क्या था आपको ये बताना है। तो इसका जो था साले कुमार था भाई। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, साले कुमार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीन सौ ईसा पूर्व से तीन सौ ईस्वी तक काल राजस्थान के गोल चैत्य कहाँ मिला है? बिल्कुल बहुत ही शानदार सवाल है। इस सवाल का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका बैराट, ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बैराट सभ्यता आपको जयपुर से मिली है। इसकी खोज दयाराम साहनी ने करी थी। किसने करी थी? दयाराम साहनी ने, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना है। और भीम, भीम की डूंगरी, महादेव की डूंगरी, बीजक की डूंगरी का संबंध भी आपका बैराट से है। किससे है? बैराट से है, बिल्कुल आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। कैलाशनाथ दीक्षित का संबंध भी आपका किससे है? बिल्कुल बैराट से ही है। नील रतन बनर्जी, इनका संबंध भी आपका बैराट से है, ये उत्खनन करता है। आगे बढ़ते हैं, किस युद्ध में औरंगजेब ने जसवंत सिंह को हराया था, ये आपको बताना। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी की अगर मैं अच्छे से बात करूँ आपसे, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का जो राइट आंसर हो जाएगा धर्मत के युद्ध में, ऑप्शन नंबर डी, धर्मत के युद्ध में, ठीक है। किस युद्ध में औरंगजेब ने जसवंत सिंह को हराया था? तो धर्मत के युद्ध में। <coughs> अब देखो ये मुगल काल के जो युद्ध है ना, कई बार आपको क्रम से पूछा जाता है, तो इसकी एक छोटी सी ट्रिक मैंने बनाई है जो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। देखो बंद साख दो, बहादुरगढ़, धर्मत, सात से आपका कौन सा हो जाएगा? सामूगढ़, खजुराहो और दो से आपका दोराई। तो बिल्कुल क्रम से ही याद रखना, बंद साख दो, इससे आपको जो मुगल काल के जो युद्ध है ये आपसे क्रम से याद हो जाएंगे। कई बार पूछा जाता है क्रम से और याद नहीं होता, अपन कंफ्यूज हो जाते हैं। डामोर जनजाति का निवास क्षेत्र है, तो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा निवास क्षेत्र है? तो डूंगरपुर, बांसवाड़ा और उदयपुर में आपका डामोर जनजाति रहती है, बिल्कुल आपको याद रखना है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। थर्टी टू की मैं बात करूँ तो थर्टी टू राजस्थान के किन जिलों में वर्टिसोल मृदा नहीं पाई जाती है, आपको बताना है। कौन से जिलों में वर्टिसोल प्रकार की मृदा नहीं पाई जाती है? तो थर्टी टू का जो राइट आंसर हो जाएगा, देखो रेगिस्तान में आपके वर्टिसोल मृदा नहीं है, रेगिस्तान में तो आपकी एंटीसोल और एरिडोसोल मिलेगी आपको, ठीक है। देखो एक बार जो राजस्थान में मृदा का वैज्ञानिक वर्गीकरण है ना, उसका बारे में आपको बताना चाहूँगा, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। देखो ये वाला पार्ट अगर मैं बात करूँ ना, इधर ये तो हो गया आपका शुष्क रेतीला, ये हो गया आपका अर्ध शुष्क रेतीला। तो देखो एक तो है एरिडोसोल, एरिडोसोल सब जगह पाई जाती है, एंटीसोल आपके अर्ध शुष्क क्षेत्र में पाई जाती है। इसके बाद देखो हाड़ौती के पठार जहाँ काली मृदा है हल्की फुल्की, वह आपकी वर्टिसोल पाई जाती है, ठीक है। और अल्फीसोल मृदा जो है आपके ये पूर्वी मैदान के हिस्से में पाई जाती है, और अरावली के आसपास और अरावली के ऊपर जो पाई जाती है वो इंसेप्टिसोल मृदा पाई जाती है। कौन सी? इंसेप्टिसोल मृदा। इस तरह से पांच प्रकार की मृदा राजस्थान में पाई जाती है, बिल्कुल आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट भी है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
राजस्थान रा चावा नाटककार हैं, यानी राजस्थान का प्रसिद्ध नाटककार कौन है ये आपको बताना है। तो 33 का बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा Charan, Arjun Dev Charan, option number D जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, मरु विकास कार्यक्रम डीडीपी किस वित्त वर्ष में प्रारंभ किया गया था? तो 34 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में, उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में। इसी प्रकार का एक और कार्यक्रम है जो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, सूखा संभाव्य कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में आपका सूखा संभाव्य कार्यक्रम चालू किया गया था। ऑपरेशन खेजड़ा कब शुरुआत की गई थी? ऑपरेशन खेजड़ा की जो शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी। कब की गई थी ऑपरेशन खेजड़ा की? उन्नीस सौ इक्यानवे में। जबकि मेवात विकास कार्यक्रम उन्नीस सौ छियासी सत्तासी में आपका स्टार्ट हुआ था। साथ ही साथ आपको ये फैक्ट भी बिल्कुल याद रखना, एग्जाम में पक्के बनने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं, राजस्थान भाषा री बोली नी है, कौन सी नी है आपको बताना है। तो 35 की मैं बात करूँ तो देखो मालवी भी है राजस्थान में, वागड़ी भी है, मेवाड़ी भी है, बांगरू नहीं है, ये हरियाणा में बोली जाती है बांगरू, ठीक है, ये राजस्थान में नहीं है, बांगरू भी राइट आंसर आपका हो जाएगा। 36 की मैं बात करूँ तो जालोर के शासक अलाउद्दीन खिलजी के मध्य संघर्ष की जानकारी निम्न में से किस ग्रंथ में मिलती है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कानड़दे प्रबंध, ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा भाई। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा कानड़दे प्रबंध, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। सैंतीसवें क्वेश्चन की मैं बात करूँ, 2011 की जनगणना के अनुसार जिलेवार घनत्व का सही अवरोही क्रम है। तो देख लेते हैं इसका सैंतीस का आपका जो सही आंसर होने वाला कौन सा है। तो सबसे ज़्यादा जयपुर था, जयपुर है ही नहीं, फिर अलवर हो जाएगा, अलवर के बाद धौलपुर, धौलपुर के बाद बांसवाड़ा, बांसवाड़ा के बाद कोटा। तो ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। राजस्थान सरकार द्वारा जनजाति क्षेत्रीय विकास विभाग की स्थापना डेस वर्ष में की गई थी। बिल्कुल, तो 38 का आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल जनजातीय क्षेत्रीय विकास विभाग की स्थापना 1975 में हुई थी। कब हुई थी? 1975 में, आपको बिल्कुल याद रखना, 1975 के अंदर स्थापना हुई थी, आपको बिल्कुल याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन 39, निम्न में से कौन गागरोन राजपूत का शासक थे? धन्नाजी, पीपाजी, दादू दयाल जी, चरणदास जी। तो बिल्कुल ये पीपाजी, संत पीपाजी जो थे ना, गागरोन राजपूत शासक थे, राजा थे, इन्होंने सब कुछ त्याग दिया था और संत बन गए थे, ठीक है। इनकी छतरी जो है अभी भी गागरोन दुर्ग में है, बिल्कुल आपको याद रखना। इनकी गुफा समदड़ी, इनकी गुफा जो टोडाराई टोक नहीं अब केकड़ी में आ गई है वो, और इनकी गुफा जो है ना वो समदड़ी बालोतरा के अंदर शामिल हो गई, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। सॉरी, इनका मंदिर, मंदिर गुफा तो टोडाराई टोक में, इनका मंदिर समदड़ी के अंदर है, इनकी जो छतरी है वो गागरोन के अंदर है, बिल्कुल आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी नदी उदयपुर जिले में प्रवाहित नहीं होती है, ये आपको बताना है। कौन सी नदी जो है उदयपुर जिले में नहीं बहती है, ये आपको बताना बड़ा अच्छा सवाल है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा पार्वती नदी का संबंध उदयपुर से बिल्कुल नहीं है भाई। साबरमती भी बहती है, सोम भी बहती है, जाखम भी बहती है, लेकिन पार्वती नदी उदयपुर से आपकी बिल्कुल नहीं बहती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नांकित में से किस जिले को लकड़ी की पहाड़ी और घाटियों की भूमि के रूप में भी जाना जाता है? तो फोर्टी वन का जो राइट आंसर हो जाएगा लकड़ी की, देखो मैं बताता हूँ आपको, लकड़ी की पहाड़ी और घाटियों की भूमि बारह को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? बारह को। आपका ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं फोर्टी टू आपका, सामाजिक परिवर्तन के संदर्भ में शैक्षिक प्रबंधन का महत्व क्या है? तो फोर्टी टू का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये सभी ये देख लेना आप, मैं इसके आंसर आंसर बता रहा हूँ। ये फिर आपके आरटी के हैं, वो पेडोगोजी या आरटी वो शैक्षणिक प्रबंध के जो सवाल है, जैसे आरटी वाला आ गया आपका। राजस्थान में आरटी अधिनियम की कितनी धाराएं, तो बिल्कुल फोर्टी थ्री का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उनतीस धाराएं। कितनी धाराएं? उनतीस धाराएं। अब बढ़ते हैं आगे। फोर्टी फोर की मैं बात करूँ तो इंदिरा गांधी शहरी रोजगार योजना के तहत सरकार द्वारा कितने दिनों की रोजगार गारंटी दी जा रही है? तो फोर्टी फोर का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी एक सौ बीस, और उसमें फिर बढ़ा के कितना किया था, पच्चीस दिन कर दिया था, एक सौ पच्चीस दिन हो गए थे, लेकिन जब ये क्वेश्चन बना था तब सौ दिन ही था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सौ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आरटी के प्रावधानों के अनुसार राज्य के नोडल अकादमिक प्राधिकारी कौन होंगे? तो फोर्टी फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा कौन सा, S C E R T और S I E R T, C जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इक्कीस नवंबर दो हज़ार बाईस को अभियान सेहत को देश के जिला प्रशासन द्वारा आरंभ किया गया था, यानी ये जो है ना आपका अभियान सेहत कौन से जिले में चालू किया गया ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी सिक्स का बिल्कुल ये अलवर में चालू किया गया था भाई, कहाँ? अलवर में। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं फोर्टी सेवन, वर्ष डेज तक प्रत्येक ग्रामीण परिवार को कार्यशील घरेलू नल कनेक्शन के माध्यम से पीने योग्य पानी की आपूर्ति प्रदान करने हेतु जल जीवन मिशन क्रियान्वित किया जा रहा है। तो फोर्टी सेवन का जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल दो हज़ार चौबीस, ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। <clears throat> फोर्टी एटवा क्वेश्चन देख लेते हैं। राजस्थान में मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना स्वास्थ्य बीमा पाँच लाख से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो फोर्टी एट का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी दस लाख कर दिया गया है। कितना भाई? दस लाख कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, निम्नांकित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है आपको बताना है। तो 49 का बिल्कुल जो सही सुमेलित नहीं है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही सुमेलित नहीं है, बाकी आपका सारा सुमेलित है। जयपुर का चीतल है, पाली का तेंदुआ है, सवाई माधोपुर का बाघ है। कोटा का क्या है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, बिल्कुल बहुत आसान है और ज़्यादा टफ नहीं है, फिर भी आप मुझे बता सकते हो। आगे बढ़ते हैं। मुख्यमंत्री पालनहार योजना के अंतर्गत कितनी आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है? तो 50 के अगर उत्तर की मैं बात कर लूँ तो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, 500 से ढाई हज़ार प्रति माह। ऑप्शन नंबर बी जो राइट आंसर हो जाएगा आपका। अगला, अक्षय परियोजना 2002 में भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम आरंभ की गई थी? तो 51 का जो राइट आंसर हो जाएगा केरल में सबसे पहले शुरू की गई थी। कहाँ? केरल में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये आपके थोड़े करंट के हैं और आरटी वाले हैं तो ये फटाफट बता देता हूँ मैं ना। जोधपुर में राजस्थान राज्य न्यायिक अकादमी की स्थापना कब हुई थी आपको बताना है। तो 52 का जो आपका सही आंसर हो जाएगा कौन सा, तो बिल्कुल मैं आपको बताना चाहूँगा 24 जनवरी 2007, ऑप्शन नंबर वन जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। प्रधानमंत्री कुसुम योजना संबंधित है, किससे संबंधित है? तो आपको बिल्कुल याद रखना है ये सौर ऊर्जा पर आधारित पंप से समर्पित है। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इंडिया स्टोन मार्ट 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? 54 की मैं बात करूँ तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा जयपुर में। अगला क्वेश्चन देखते हैं 55, आरटी अधिनियम 2009 के अनुसार कौन सा या कौन सा सही है? तो 55 की अगर मैं बात करूँ तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ना ही फर्स्ट और ना ही सेकंड, दोनों ही गलत है भाई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कुछ बचे हुए क्वेश्चन है जो बता देता हूँ मैं आपको फटाफट से, फिर आपका ये पेपर खत्म होने वाला है। राजस्थान में निवेश प्रस्तावों को सुविधाजनक बनाने हेतु निम्नलिखित में से कौन उत्तरदायी है? तो 56 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा निवेश संवर्धन ब्यूरो। अगला क्वेश्चन देखते हैं सत्तावनवा, कौन सा एक अभय कमांड एवं कंट्रोल सेंटर से सीधा संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पुलिस विभाग। सत्तावन के बाद अट्ठावनवा क्वेश्चन देखते हैं अपन, विपरीत पिरामिड आकार वाले बना धाबाई कुंड जिसे जेल कुंड भी कहा जाता अवस्थित है। धाबाई कुंड, ये अच्छा सवाल है भाई, बिल्कुल आपको याद रखना, वापस से रिपीट हो सकता है। धाबाई कुंड आपका कहाँ पड़ता था? ये बूंदी में पड़ता है भाई, धाबाई कुंड, ठीक है। कहाँ पड़ता? धाबाई कुंड आपका बूंदी में पड़ता। अपने नोट्स में ज़रूर ऐड करना, मैं पक्का कह रहा हूँ रिपीट होगा ये क्वेश्चन वापस है। 59 की मैं बात कर लूँ तो निम्नलिखित में से कौन सी एक बेर की किस्म नहीं है, ये आपको बताना है। तो 59 में देखो गोमा कीर्ति भी है, थार सेविका, थार भूजराज भी है, गोमा कीर्ति, लेकिन गोमा ऐश्वर्य नहीं है भाई। डी जो है इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिक्सटी, तो देखो ये क्वेश्चन फिलहाल डिलीट कर दिया गया था, इसके बारे में चर्चा नहीं करना चाहूँगा। सिक्सटी फाइनल आंसर की में डिलीट है ये। इंदिरा रसोई योजना का आरंभ कब हुआ था? तो इंदिरा रसोई योजना का जो आरंभ हुआ था बीस बीस बीस, तीन बार बीस लिख दो, बीस अगस्त दो हज़ार बीस, ठीक है। आगे राजस्थान मदरसा बोर्ड कहाँ स्थित है? तो सिक्सटी टू की अगर मैं बात करूँ तो राजस्थान मदरसा बोर्ड आपको कहाँ मिलेगा? बिल्कुल मैं बात करूँ तो ऑप्शन नंबर सी जयपुर के अंदर आपको राजस्थान मदरसा बोर्ड मिलेगा। आगे बढ़ते हैं सिक्सटी थ्री, राजस्थान के बैडमिंटन खिलाड़ी कृष्णा नागर टोक्यो पैरालंपिक 2020 में पुरुष एकल में स्वर्ण पदक निम्नांकित में से किस श्रेणी में प्राप्त किया था? तो इसको बिल्कुल 63 का एस एच सिक्स श्रेणी के अंदर ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय कब प्रारंभ हुआ है? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल मैं बात करूँ तो 2004 में स्टार्ट हुआ भाई। कब हुआ? 2004 के अंदर स्टार्ट हुआ। तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो आज के आखिरी क्वेश्चन के बारे में देख लेते हैं अपन। आखिरी क्वेश्चन जो है आपका बचा हुआ है ये रहा, ये आपका करंट से है। डॉक्टर ज्योतिकरण शुक्ला ने भारत के जी ट्वेंटी और डब्ल्यू ट्वेंटी में प्रतिनिधित्व किया था, वे विशेषज्ञ हैं। तो 65 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अर्थशास्त्र की। तो ये सारा आपके 65 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। तो आज के लिए बस इतना।